Hello friends, welcome to Madhav dresses. Madhav dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, हम Kanha Ji की ड्रेस के ये पटके बनाने सीखेंगे और यहाँ पर पटके के लिए हमने जो मटेरियल लिया है ये है देखिए व्हाइट पर्ल और ये फोम फ्लावर और एक ये इस तरह से गोल्डन पर्ल है बड़े वाला। तो यहाँ पर देखिए हमने तीन पटके बनाए हैं। आप इस पटके को किसी भी साइज़ में और किसी भी ड्रेस के लिए Kanha Ji के लिए बना सकते हैं। सिर्फ बस आप अपने फ्लावर का कलर चेंज कर दें, जिस जिस कलर की भी आप ड्रेस बना रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग। तो चलिए फ्रेंड्स, इन पटकों को बनाना शुरू करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो पटका बनाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने नीडल में थ्रेड को पहले ही डाल करके रखा है और यहाँ पर सबसे पहले हम इसके अंदर एक पर्ल डाल देंगे। और यहाँ पर नीचे देखिए हमने नोट लगाई हुई है, तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये चार धागे हैं, इसमें से दो धागे हम ऐसे कर लेंगे और इसके बीच में से ऐसे निडल को डाल देंगे। और निडल डालने के बाद यहाँ पर इस तरह से देखिए ये पर्ल ऐसे सिक्योर हो जाएगा। नोट हम ऊपर की तरफ कर देंगे यहाँ पर। और इसके बाद यहाँ पर हमने इस तरह का ये मोती लिया है बड़े वाला, इसको हम यहाँ पर ऐसे डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें थोड़े से वाइट कलर के पर्ल डालेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने डाले तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात पर्ल मैंने यहाँ पर डाल दी हैं। इसके बाद हम फोम फ्लावर लेंगे। तो देखिए मैंने ये मैचिंग जो हमारी ड्रेस से मैचिंग है, मैचिंग करते हुए फ्लावर लिए हैं। तो हम यहाँ पर देखिए पहले इधर की साइड से ऐसे सीधा डालेंगे इस फ्लावर को इसके अंदर। पहले एक पिंक वाला डाल देंगे और फिर एक ये स्काई ब्लू ये वाला डाल देंगे और फिर इसके बाद एक पिंक और डालेंगे। यहाँ पर देखिए एक फ्लावर हमने पिंक इसके अंदर और डाल दिया है। अब इसके बाद हमें इसके अंदर थोड़े से पर्ल डालने हैं। जितना लंबा हमें पटका रखना है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर पर्ल डाल लेंगे। तो ये जितने भी मेरे हाथ में पर्ल हैं सारे मैं इसके अंदर डाल लेती हूँ। सारे पर्ल हमने इसके अंदर डाल लिए हैं। अब हमें यहाँ पर ये फ्लावर लगाने हैं। तो पहले पिंक फ्लावर लेंगे और अब की बार हम इसे उल्टी साइड से ऐसे डालेंगे इधर की साइड से, जिससे कि ये फिर ऊपर की तरफ ऐसे आकर के सीधा हो जाएगा। और फिर हमें ये स्काई ब्लू वाला डालना है और फिर ये पिंक वाला। इस तरह से हमने इनको डाल लिया है। अब देखिए जितने पर्ल हमने यहाँ पर डाले थे काउंट करके तीन, छः, सात, सात पर्ल हम यहाँ पर डाल लेंगे और फिर ये वाला पर्ल डालेंगे। तो चलिए मैं इनको डाल लेती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ आपको। इस वाले पर्ल को डालने के बाद अब देखिए यहाँ पर हमें एक वाइट वाला और इसके अंदर ऐसे डाल देना है। और डालने के बाद देखिए अब इसमें इसको ज़्यादा टाइट नहीं रखना है, नहीं तो इसमें खिंचाव ऐसे आएगा। थोड़ा सा हल्का सा इसको लूज़ रख देना है।
और लूज़ रखने के बाद देखिए यहाँ से हम इसको ऐसे करेंगे। अब जैसे हमने ये पर्ल इसके अंदर डाला है, इसको छोड़ देंगे और यहाँ से हम निडल को ऐसे ऊपर की तरफ निकाल लेंगे। अब देखिए यहाँ से ये इस तरह से बन गया है। अब ऊपर जो पर्ल हैं इनके अंदर ऐसे हम तीन चार पर्ल के अंदर इस तरह से निडल डाल देंगे और निडल को यहाँ पर ऊपर आकर के निकाल देंगे। और फिर इस धागे के बीच में ऐसे निडल को करके यहाँ पर हम नोट लगा देंगे। दो या तीन बार नोट लगाएंगे जिससे कि ये अच्छे से पक्का हो जाएगा। और इसको पक्का करने के बाद अब हम यहाँ से देखिए फिर से निडल को ऐसे ऊपर ले जाएंगे और इन तीन पर्ल के अंदर निकाल देंगे और इस धागे को यहाँ से अब हम कट कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये पटका बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है। दोनों पटके और दिखा देती हूँ आपको। यहाँ पर हमने एक दो सेम साइज़ के बनाए हैं और एक इससे थोड़ा सा बड़े साइज़ में बनाया है और बहुत ही प्यारे पटके बन करके तैयार हुए हैं। Kanha Ji के गले में जब इनको डालेंगे तो बहुत ही खूबसूरत लगेंगे। तो फ्रेंड्स, आज के पटके की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें, फिर ऑल का ऑप्शन आएगा, वहां पर क्लिक करेंगे तो सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगी। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए राधे राधे।